फाहत फासिल मालालम फिल्म इंडिस्ट्री का one of the most talented young actor है जिनको different different story पर experiment करते हुए नजार आते हैं और जिन्होंने एक national film award, two kerala state film award और three film for ever south जीता है तो दोस्ता आज मैं फाहत फाहत फासिल की box office कर्शन आने सिसके बादे में बताने वाली हूँ तो अगर आप हो फाहत फासिल के fan तो वीडियो शुरू से तक जारूर देखना और एक लाइक भी देना तो चलिए इंट्रो के बात मिलते हैं नमबर वन काय थूम दूराथ यह 2002 का रूमांटिक फिल्म है और इसमें फाहत फासिल निकीता लेटरो में है और यह फिल्म फ्लॉप निकलाब नमबर टू किरला का फिल्म यह 2009 का अंथल इसी फिल्म है और इसमें मामुद्ती पिति विराज, फाहत फासिल, निथा मेनन और भी कई अट्ट इरेक्टर्स है और इस कायम देविटिंग मिले 7.4 और यह फिल्म सुपर हीट सावित थूई नमबर ट्री प्रामानी यह 2010 का फिल्म है और इसमें मामुद्ती, स्नेहा और फाहत फासिली ड्रोम है और इसमें मामुद्ती, स्नेहा और फाहत फासिली ड्रोम है और इसमें रावी अबराहम एक सक्सेस्फूल आर्किटेक्ट है पर एक दिन एक स्ट्रेंजर आकर उनकी गा बित्वी नमबर फाइव टूर्णमेंट ये 2010 का रोड स्पोर्स फिर्म है और इसमें मुना, रूपा और फाहद फासील लिड्रोम है और फिर्म आवरज निकला ये 2011 का ठ्रिलर फिर्म है और इसमें वीनेत, वाहद फासील और रोमा अस्टानी लिड्रोम है इसमें बिजनेसमेन आर्जून और उनके वाइफ आन एक हैपी कपल है पर प्राइवलम तब क्रियेट होता है जब आरून का फोन खो जाते है जहाँ पर उसके और दूस्ट्री ल पारत, डाक्टर सारच कुमार ये 2012 का साटरिकल फिल्म है और फिल्म फ्लॉप निकला नमबर 8 22 फिमल को टायम ये 2012 का रिवेंच ट्रिलर फिल्म है और इसमें रिमा और फाहद फासीली ड्रोम है इसमें एक यांग नर्स तेसा अपनी लवर से बिट्रेट होने के बाद कैसे इसका रिवेंच लेते है वहाई इसमें दिखा ये है और इसका इम डेवेटिंग मिलाया 7.4 आउट अफ तन और इसका बाक्स फेस क्लिशन रहा है सिक्सक्रण और फिल्म हीट साबब थ्वी 9. Diamond Necklace यह 2012 का romantic drama film है और इसमें फाहत फैसेल और अनुस्री ली ड्रोमा है इसमें दुबाइ बेस्ट डाक्टर आरन कुमर जब छी डिफरेंट लाइफ स्टाइल के लार्की के साथ मीलते है तब डाक्टर का लाइफ कैसे एक टान पड़ा जाते है वहाई इसमें दिखायाई है और सकान देविटिंग विलाइ 7.2 आफ तन और ये फिल्म सुपर हीट सावी थूई 10. अकम ये 2013 का साइकोलोजिकल ट्रिलर फिल्म है और फिल्म फ्लॉप निकला 11. फ्राइड ये 2012 का ड्रमा ट्रिलर फिल्म है और फिल्म फ्लॉप निकला 11. अन्नायूम रसूलूम ये 2013 का ड्रमा फिल्म है और इसमें फाहत फसील और एंड्री अली ड्रमा है इसमें एक मुस्लिम टैक्सी ड्राइबर रसूल और एक लाटिन क्रिस्टन लर्की अन्ना के बेच प्यार को दिखे गई है और इसका डेविटिंग मिल है 7.4 आट अफ 10 और इसका बज़र था 4 क्राइब और इसका बॉक्स अफिस कर्शन रहा 13 क्राइब और ये फिल्म ब्लॉक्बस्टर साबित हुई नमबर थार्टिन नाथोली औरूप चेरिया मीन अलाब ये 2013 का रॉमांटिक कमेडिव फिल्म है और इसमें फ़ाद फसेल और कमाली ने मुख़ी लीड्रोम है और इसमें फ्लॉप निकला नमबर फिफ्टिन अमीन ये 2013 का रॉमांटिक कमेडिव मुजिकल फिल्म है और इसमें फाहद फसेल इंद्राजीत लीड्रोम है इसमें एक सैक्सोफोनिस्ट सूलोमान और एक आमी लड़की के बीच प्यार को दिखा गया है और इसका बज़र था त्री क्राइब और इसका एक इंसुरेंस कॉम्पानि पर जॉब लेते है ताब उसकी लाइफ कैसे चेंज हो जाते है वहाद इसमें दिखाई आई है और इसका एमडेवेटिंग मिला 6.8 आउट अफटन और ये फिल्म हीट सावित थुई इसमें एक बिजनस्मेन आज मल और उनकी वाइफ दोनों ने मिलकर कैसे मलापुडम से कोची तक एक नाइट जार्नी में जाता है वहाद इसमें दिखाई आई है और इसका एमडेवेटिंग मिला 6.9 आउट अफटन और इसमें सुपर हीट सावित हुई यह 2013 का मलालम फिल्म है और इसमें फ्लॉप निकला यह 2013 का ड्रमा फिल्म है और इसमें फाहद फसेल लीटर में है और इसमें अवरच निकला यह 2013 का एक्शन फिल्म है और इसमें जय सुरिया फाहद फसेल लीटर में है और इसमें फ्लॉप निकला 21. Not 24 का थाम यह 2013 रोड मुवी है और इसमें फाहत फासिल नेदु मूदी लीटरों में है इसमें एक सफ्टर इंजिनेर हरी कृष्णन जिन्होंने OCD डिजेस से भूग रही है उसका लाइफ स्टोरी को दिखायाई है और इस फिल्म को नाशनल फिल्म आवर्ड फोर बेस्ट फिचर फिल्म मिला है और इसका अम्डेवेटिंग मिला है 7.6 और इस फिल्म सूपर हीट साविट थूई नम्बर 22 गुरू इंजयान पारनाया का था यह 2013 का रोमैंटिक कोमेडी फिल्म है और इसमें फाहत फासिल और आमाला पाल लीटरों में है इसमें एक लोकल पॉलिटिकल पार्टिकल लीटर और एक इंग्डो कैनाडियन लर्की के बीच प्यार को दिखायाई है और इसका अम्डेव बेटिंग मिला 6.7 और इसमें फिल्म हीट साविथ हुई नम्बर 23 वान बाइटू यह 2014 का साइकलोजिकल मेडिकल फिल्म है और इसमें फाहत फासिल और हानी लीटरों महां और इसमें फ्लॉप निकला नम्बर 24 गॉट्स ओन कांट्री यह 2014 का अमालालम फिल्म है और इसमें फाहत फासिली ड्रोम है और इसमें फ्लॉप निकला नम्बर 25 बैंगलो डेज यह 2014 का रुमांटिक कॉमेडी ड्रोम है और इसमें नज्रिया नाजीम निविन पावली दिलकूर सलमान फाहत फासिली ड्रोम है इसमें चार का जिंग, अपने चाल ही ड्रिम फूलफिल करने के लिए बेंगल में रहना स्टार्ट करते है पर बाद में शाहर की गर्मी के वज़ा से इन लोगोंने कैसे कुछ चालेंज फेस करते हैं वह है इसमें दिखा यह है और इसका एमडे वेटिंग मिला 8.3 आउट अफ 10 और इसका बाज़र था 10 क्लाड बॉक्स अफेस कल्शन राफ फॉर्ट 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 फॉर्या लीडरों में है इसमें अलोशीप गाव पर अपने फैमिले से मिलने के लिए जाता है तब उसे पता चलते कि उसकी भाई अपने बाप के एगेस्ट पर साजिश कर रही है और इस फिल्म का 5 के लाइस्ट फिल्म एवर्स मिला है और इसका एमडे वेटिंग मिला 7.8 और इस फिल्म सूपर ही सावित्वी नंबर 27 मानी रातम्प ये 2014 का कोमेडी ठ्रिलर फिल्म है और इसमें फाहत फासील और निवेथा लिड्रों में है और इसमें फ्लॉप निकला नमब 29. हृट नमब 30. आयल एंग जयन अल्ला है। और इसमें फाहद फेसिल और मूर्दयला लीडरों में है, और फिल्म फ्लॉप निकला No.31. मुझसून मैंगोज ये तो 2016 का कमेड़ी फिल्म है, और इसमें फाहद फेसिल और शुराय में लीडरों में है, और फिल्म हीट सा भी थूई इसमें एक फाटोग्राफर का लाइफ स्टोरी और सोसाइटे में उसका फाइटिंग को दिखा याई है और इसका इम्डेवेटिंग मिला 8पन 3 आप दें और इसका फाइट इसका फाइट वाइट वाली नार सामिड और उनकी कॉलिक्स को टेरिस्ट अटक से बचाने के लिए इंडियान अमबसेडर मानच ने कैसे प्लान करते हैं वह इसमें दिखा याई है और इसका एमडेवेटिंग में लाइट पन्ट रिया आउट अफटन और इसका बज़र थाशिक्स क्राइब और इसका बॉक्स अफिसक्राशन है 35 क्राइब और यह फिल्म ब्लोगबस्टर सावी थी नमबर 34 रोल मॉडेल्स यह 2017 का रूमेंटिक कॉमेडी फिल्म है और यह फिल्म आवरच निकला यह 2017 का फैमिली ड्रामा फिल्म है और इसमें फाहत फैसल अनिमी शाली ड्रोम में है इसमें एक नियूली मेरिट कापुल स्रीजा और प्रसाथ पैसे के लिए स्रीजा की गोल्ड चैन को बेचने के लिए सोचते है पर बास में जाने के वाक्त कैसे यह चैन चोड़ी हो जात यह 2017 का तामिल आक्शन ठ्रीला फिल्म है और इसमें शीवा करती किया नैंतरा और फाहत फैसली ड्रोम में है इसमें एक लार का मैनेफेक्चरिंग कॉम्पनिस के गेंस्ट में फूट अडल्टरशन को लेकर कैसे फाइट करते है वाई इसमें दिखाया है और इसका एमड़ 5 क्रार और इसका बॉक्स अफिस करशन है 52 क्रार और फिल्म ब्लॉक्बस्टर साबित हुई नमर 37 कारबोन यह 2018 का एडवेंचर ठ्रीला फिल्म है और इसमें फाहत फासिल अमामता मुहंदास लीडरोम में है और फिल्म आए वरच निकला 38 वाराथन यह 2018 का सर्वाइवल ठ्रीलर फिल्म है और इसमें फाहत फासिल अर शुरिया लक्षमी लीडरोम में है इसमें अबाई अपने नौकरी खोने के बाद कैसे उसके और उसकी वाइफ पिया के लाइफ में एक टान आ जाते है वह इसमें दिखाया है और इसका एमडे इसमें प्राकाशन वीदेश जानी की ड्रीम्स को फूल्फिल करने के लिए कैसे स्ट्रागल करते हुए इसमें दिखाया है और इस फिल्म को वन अफ थाइस्ट क्रसिंग मालालम फिल्म माना जाता है और इसका एमडे वेटिंग में लाए 7.6 out of 10 और इसका वज़र था 12 क्र साइवन क्राइस का बॉक्स फिसकार्शन राप 40 क्राइश और इस फिल्म ब्लोगबस्टर साबित थूई इसमें एक फैमिली मेंबर्स का डिफरेंट डिफरेंट स्टोरी को दिखाई आई है और इसका एमडे वेटिंग में लाइट पें 4 out of 10 और इस फिल्म हीट सावित थूई इसमें एक साक्रिटीस डॉक्टर नायर अपने पेशन इथिया से मिलता है और इसके मिस्टियस पस्ट की बारे में पता लगता है और इसका एमडे वेटिंग मिले 6.8 out of 10 और इस फिल्म हीट सावित थी नमबर 43 ट्रांस यह 2020 का ड्रामा फिल्म है और इस फिल्म फ्लॉप निकला नमबर 44 मलिक यह अपकामिंग पॉलिटिकल ट्रीलर फिल्म है जिसको डेट करें महेश नरान ने और इसमें फाहत फसील और निमीशा लीडरों में है इसमें सुलायमान के लाइफ का फोर स्टेज को दिखा जाएगा जहाँ पर फाहत फसील को तक लुक में नजार आएंगे और इस फिल्म का बजट है एराउंड 27 क्लॉट्स और रिपोर्स का मतबए कि यह फिल्म 2020 में रिलिस हो सकते है नमबर 45 ठंकम यह अपकामिंग क्राइम ड्रमा फिल्म है और इसमें फाहत फसील और जो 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 लीडरों में है और इस फिल्म 2020 में रिलिस हो सकते है नमबर 46 नाले यह अपकामिंग ड्रामा फिल्म है और इसमें फाहद फैसिल इशा तलवार और मुकेश लिट्रोम है इसमें कलार का पांखों से जनाम लेते हैं और इसे सुसाइटी से छुपा कर रखते हैं पर कि इंसिडेंट के बज़ा से वो आपने पांखों को यूज करने और इवीडियो पर संदाय तो लाइक काना और सब्सक्राइब करना